नमस्कार साथियों, आपका हमारे YouTube channel jugaltechnical में हार्दिक स्वागत है। मैं जुगल राठौर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे shala darpan में रिजल्ट एंट्री करते समय स्टूडेंट का डाटा या तो कम शो होता है या ज़्यादा शो होता है। क्योंकि दोस्तों, जब हम न्यू एडमिशन कर देते हैं तो स्टूडेंटों की संख्या बढ़ जाती है और अगर हम टीसी जारी कर देते हैं तो स्टूडेंटों की संख्या कम हो जाती है। तो इस स्थिति में आपके स्टूडेंट या तो कम होते हैं या ज़्यादा होते हैं, लेकिन वर्तमान में जब आप रिजल्ट की एंट्री करते हैं तो वहाँ पर स्टूडेंट आपके या तो कम होते हैं या ज़्यादा शो होते हैं। तो ये क्या प्रॉब्लम है, इसमें आपको स्टूडेंटों को किस प्रकार डाटा जो है रीसेट करना है ताकि आपकी रिजल्ट एंट्री एकदम सही हो सके, तो उसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो कंप्लीट पूरा वीडियो देखिए और आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि ऐसी जानकारी लगातार आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। तो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको shala darpan staff login login कर लेना है। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार आपको पेज नज़र आएगा। यहाँ पर ऊपर देखिए आपको थ्री लाइन नज़र आ रही है, ये देखिए यहाँ पर, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो नीचे आपको स्माइल 3.0 का ऑप्शन नज़र आ रहा है, इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपको नीचे अन्य ऑप्शन नज़र आएंगे। यहाँ पर स्माइल असेसमेंट ये ऑप्शन आपको नज़र आएगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपको देखिए यहाँ पर ऑप्शन नज़र आएंगे, सेशन, क्लास, सेक्शन, पैटर्न और एग्जाम असेसमेंट। यहाँ पर आपको इनको भरना है। सबसे पहले आपको क्लास भरनी है। देखिए यहाँ पर तीन चार पाँच जो मेरी स्माइल में मैंने फीडिंग कर रखी है वो सो जाएगी। सेशन आपको यहाँ पर भर देना है जो भी है ए बी, और यहाँ पर पैटर्न आपको भर देना है। जो पैटर्न जो सब्जेक्ट हैं जैसे आल हैं, हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स जो भी हैं देख सकते हैं आप यहाँ पर, जैसे जैसे आल हैं हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, ईवीएस। मैं यहाँ पर हिंदी चूज कर लेता हूँ। और यहाँ पर एग्जाम असेसमेंट में आपको जो अभी वर्तमान में सेकंड टर्म एग्जाम चल रहा है, फर्स्ट टर्म एग्जाम हो चुका है, यहाँ पर सेकंड टर्म एग्जाम आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर सौ पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर सौ पर मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर स्टूडेंट्स के name, S R number, student के नेम और यहाँ पर मार्क्स नज़र आपको आ जाएंगे। देखिए अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्टूडेंट की संख्या है वो भी यहाँ पर दस है, देखिए वर्तमान में। और यहाँ पर जो स्टूडेंट है इसकी मैंने यहाँ पर टीसी काट दी है और इस स्टूडेंट का नाम यहाँ पर फिर भी शो हो रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि इस स्टूडेंट का नाम यहाँ से हट जाए, जो वर्तमान में जितने स्टूडेंट हैं प्रेजेंट में वही स्टूडेंट यहाँ पर शो हो। तो ये किस प्रकार करना है आपको वो देख के पूरी प्रोसेस में आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको shala darpan लॉगिन कर लेना है स्कूल लॉगिन से। लॉगिन करने के बाद आपको इस प्रकार का पेज नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्माइल 3.0 ये ऑप्शन आपको यहाँ पर भी मिलेगा। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर देखिए आपको तीन अन्य ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, smile teacher student mapping, smile assessment इक्कीस बाईस और स्माइल असेसमेंट reset data.
यहाँ पर रीसेट डाटा वाला ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो देखिए यहाँ पर आपको रीसेट डाटे में ऑप्शन मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन है सेलेक्ट एग्जाम असेसमेंट, यहाँ से आपको सेलेक्ट एग्जाम असेसमेंट कर लेना है। जैसे अभी मान लीजिए यहाँ पर सेकंड टर्म एग्जाम है तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर क्लास सेलेक्ट कर लेनी है। मैं यहाँ पर आपको क्लास थ्री का ऑप्शन बताने वाला हूँ, क्योंकि क्लास थ्री के मैंने वहाँ पर आपको स्टूडेंटों की लिस्ट बताई थी, तो यहाँ पर क्लास थ्री सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर सेशन आपको वही सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर सेशन ऑलरेडी होगा। यहाँ पर नीचे आपको शो का बटन नज़र आ रहा है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके सामने देखिए सबसे पहले करंट स्टूडेंट जो है वर्तमान में, अभी देखिए यहाँ पर करंट स्टूडेंट नौ बता रहे हैं, जबकि मैंने वहाँ पर आपको बताया था कि दस स्टूडेंट शो हो रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एन आई सी कोड और student S R number, student name यहाँ पर होगा। अब यहाँ पर नीचे देख सकते हैं स्टूडेंट इन रिजल्ट, यहाँ पर वही दस स्टूडेंट जो मैंने बताया था आपको वो शो हो रहे हैं, वो यहाँ पर नीचे भी बता रखा है। यहाँ पर जो मैंने जिस स्टूडेंट की टीसी कार्ड दी है वो स्टूडेंट जो रिजल्ट में शो हो रहा है, लेकिन वो रीसेट डाटा में शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट रीसेट डाटा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टूडेंट रिजल्ट डाटा पर क्लिक करते हो तो देखिए यहाँ पर जो आपका जो रिजल्ट डाटा है यहाँ से आप उसको रीसेट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जिससे आप ओके पर क्लिक करते हो तो आपका रीसेट डाटा जो रिजल्ट डाटा रीसेट सक्सेसफुली बता देगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आप जो shala darpan है, अब देखिए यहाँ पर स्टूडेंटों की संख्या यहाँ पर नौ आ चुकी है। स्टूडेंट इन रिजल्ट, रिजल्ट में आपको वहाँ पर दस स्टूडेंट की जगह अब नौ स्टूडेंट नज़र आएंगे। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर। यहाँ पर जैसे आपने डाटा को जो रीसेट किया और यहाँ ऊपर भी नौ है करंट में भी और रिजल्ट में भी आपको नौ स्टूडेंट नज़र आ रहे हैं। तो इस प्रकार आपके स्टूडेंट जो कम ज़्यादा हो रहे हैं वो सही हो जाएंगे। मैं आपको फिर से एक बार जो है shala darpan staff login पे ले जाता हूँ और यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है और स्माइल थ्री पॉइंट जीरो पर आपको फिर से क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपको फिर से वही ऑप्शन नज़र आएगा, देखिए स्माइल असेसमेंट, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो, देखिए यहाँ पर स्माइल असेसमेंट पे आपको क्लिक कर देना है और जैसे आप इस पर क्लिक करते हो वही क्लास आपको क्लास थ्री सेलेक्ट कर लेना है, सेशन सेलेक्ट कर लेना है, पैटर्न वही आपका है। मैं यहाँ पर आपको हिंदी बता देता हूँ। एग्जाम असेसमेंट वही सेकंड टर्म एग्जाम आपको कर देना है और इसके बाद आपको शो पर क्लिक करना है। जैसे आप शो पर क्लिक करते हो तो आपके सभी स्टूडेंट जो वर्तमान में हैं प्रेजेंट में, देखिए यहाँ पर नौ स्टूडेंट थे वो यहाँ पर सो चुके हैं, पहले दस थे, अब यहाँ पर जो स्टूडेंट ज़्यादा हो रहा था वो यहाँ पर उसको हटा दिया गया है रीसेट डाटा के द्वारा। तो इस प्रकार आपको जो स्टूडेंट आपके सो हो रहे थे ज़्यादा उसको आप इस प्रकार रीसेट कर सकते हैं। अगर यहाँ पर कम है तो भी आप रीसेट कर सकते हैं और ज़्यादा है तो भी रीसेट कर सकते हैं। वर्तमान में जितना भी इनरोलमेंट आपके विद्यालय में है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो ये थी दोस्तों जानकारी। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी? जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको लगातार मिलती रहती है।